हिंदुस्तान का पायलट हमने पकड़ा हुआ है। हम एज ए पीस जेस्चर हम उनको उसको कल रिहा करने लगे हैं हिंदुस्तान को वापस।
तो आपने सुना कि किस तरीके से इमरान खान ने ये कहा है कि भारतीय पायलट जो पकड़ा हुआ है पाकिस्तान ने, उसे वो कल रिहा करने वाला है। लेकिन ये जिस तरीके से संसद में, पाकिस्तानी संसद में इमरान खान ने बोला और चेहरे पे वो सिकन, वो सिकस आप साफ देख सकते हैं। ये किसी तरीके की शांति की बात जो कर रहा है पाकिस्तान, उसके लिए वो हकदार है नहीं, क्योंकि जिस तरीके से आतंकवाद का पनाहगार रहा है पाकिस्तान, अब वो शांति की अपील कर रहा है। इसके लिए आप ये मत समझ लीजिएगा कि वो लोग बहुत अच्छे हैं या क्या हैं। हम आपको बता रहे हैं कि ये भारत की एक कूटनीतिक जीत है, ये भारत की एक और बड़ी जीत है, जिसके तहत अब पाकिस्तान ने यह तय किया है कि जो पायलट पकड़ा गया था उसे कल वो छोड़ रहा है। तो बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं एक बार फिर से कि जिस तरीके से भारत के पायलट अभिनंदन को पाकिस्तान ने पकड़ा था पाक अधिकृत कश्मीर से, उसके बाद से आज पाकिस्तानी संसद में इमरान खान ने बड़ा बयान देते हुए ये कहा है कि पाकिस्तान शांति वार्ता करना चाहता है। पाकिस्तान इस तरीके से लगातार शांति वार्ता की बात करता रहा है, लेकिन साथ में ये भी कहा है पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कि अब जो पायलट है उसको कल वो रिहा कर रहा है। तो बड़ी जीत एक बार फिर से भारतीय की, बड़ी जीत एक बार भारत सरकार की और बड़ी जीत एक बार फिर से सेना की, आपकी और हमारी, ये सबकी एक बड़ी जीत है। लेकिन इस बार मुंहतोड़ जवाब दिया भारत ने। इस बार भारत ने यह साफ कर दिया है कि अगर तुम आतंकवाद पर लगाम नहीं लगाओगे तो तुम्हें अलग थलग कर देंगे वैश्विक स्तर पर। दरअसल आपको हम समझाने की कोशिश करते हैं कि ये माजरा है क्या। लगातार जब मंगलवार को भारत ने हमला किया, उसके बाद से जिस तरीके से प्रधानमंत्री इमरान खान और विदेश मंत्री शाह के बीच तमाम बातें हुई, जिस तरीके से इस संसद में भी इमरान खान ने यह कहा कि कोशिशें हमारी लगातार चल रही थी, हम दूसरे मुल्कों के विदेश मंत्री से भी बातचीत कर रहे थे, उनसे भी हमने संपर्क साधा, लेकिन सूत्रों की माने तो यह संपर्क साधा गया था, लेकिन किसी भी देश ने पाकिस्तान का साथ देने से साफ इनकार कर दिया है। वहीं अगर सेना प्रमुख बाजवा की बात माने तो सूत्रों का यह कहना है कि बाजवा ने सीधे तौर पर यह कह दिया था कि लॉन्ग टर्म जंग के लिए पाकिस्तान तैयार नहीं है, जिसकी वजह से पाकिस्तान एक बार फिर से घुटनों के बल बैठा हुआ है और अपनी संसद में शांति का मुखौटा पहनकर एक बार फिर से शांति को दर्शाने के लिए वो कह रहा है, लेकिन वो फिर से ये कल हमारे पायलट को वो छोड़ने वाला है। तो बड़ी खबर आपको NEWSONE11 बता रहा है कि किस तरीके से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री खुद संसद में ये बोल रहे हैं कि हम भारत के पायलट को कल छोड़ेंगे। इसी तरीके की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें। आप हमें फेसबुक पर Like कर सकते हैं और आप हमें ट्विटर पर भी Follow कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल इतना ही बन रहे हैं हमारे साथ, आपको तमाम अपडेट्स देते रहेंगे हम। नमस्कार।